हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे चार ब्रेड से बिल्कुल नए तरीके का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता। इस नाश्ते को बड़े से लेकर बच्चे तक सभी बहुत ही मज़े से खाएंगे। दूसरी चीज़, इसे हेल्दी तरीके से बनाएंगे ताकि बच्चे हों या बड़े सभी ही बहुत ही मज़े से एंजॉय करें। इसके लिए हमने वाइट ब्रेड ली है चार से पाँच, और इसे किसी भी कटोरी या फिर आप किसी भी गिलास से इसे कट कर लीजिएगा। तो हमने सारी ब्रेड को बढ़िया से कट कर लिया है। ब्रेड को कटी हुई ब्रेड को रख देंगे साइड में। अब एक बड़ा बाउल लेंगे और इसमें डालेंगे एक कप के जितना बेसन। तो बेसन पे यहाँ पे कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं, बारीक या मोटा। बेसन से आधा लेंगे चावल का आटा, इससे ये नाश्ता बहुत ही करारा सा बनकर तैयार होगा। आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे, आधा चम्मच कच्चा ज़ीरा डालेंगे, आधा चम्मच नमक डालेंगे। इसके बाद आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक कप के जितना पानी डालेंगे। पहले पानी को थोड़ा डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर से इसमें पानी डालकर फिर से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। क्योंकि चावल का आटा है ना, इसमें गुठलियाँ पड़ जाती हैं, तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करिएगा, एक साथ बहुत ज़्यादा पानी ना ऐड करिएगा और इसे बहुत ज़्यादा पतला ना करिएगा, थोड़ा सा थिक ही रखिएगा। क्योंकि चावल का आटा है, जैसे जैसे फूलता है वैसे वैसे ये पानी एब्जॉर्ब करने की बजाय पानी छोड़ देता है। तो इस तरीके से इसे मिला लेंगे बढ़िया से और इस तरीके का थिक बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। और जो भी इसमें गांठें या गुठलियाँ हों उन्हें स्पैचुला से अच्छे से मिलाते हुए इसे ख़त्म कर देंगे। अब इसमें हमने दो कच्चे आलू को ग्रेट करके धो लिया है अच्छे से, वो डाल देंगे। इससे बहुत ही बढ़िया सा ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो कच्चे आलू को कद्दूकस करके अच्छे से डाल दिया है और इन सभी चीज़ों के साथ एक बार बढ़िया से मिला देंगे। अच्छे से मिला दिया है और ये एकदम बढ़िया सा बैटर बनकर तैयार हो गया है। सभी चीज़ों को मिलाकर क्या करेंगे, इसमें ढक्कन लगा देंगे या लिड लगा देंगे और इसे छोड़ देंगे कुछ मतलब पाँच से सात मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से बेसन और चावल का आटा बढ़िया से फूल जाए। तो पाँच से सात मिनट रखे हो गए हैं और बस ये एकदम बढ़िया से तैयार हो गया है। और ये देखिए पतला भी हो गया है, क्योंकि आलू ने भी अपना पानी छोड़ा तो ये पतला भी हो जाता है, इसीलिए बोला था इसे थिक ही रखिएगा। अब जो ब्रेड को काट कर लिया था, पैचुला या चम्मच की मदद से इसके एक साइड पे इस बैटर को अच्छे से लगाएंगे। और ये देखिए कुछ इस तरीके से बढ़िया से बैटर को लगाना है।
अब हमें एक पैन लेना है और इसमें तेल को गरम करना है। तो यहाँ पे मैं डीप फ्राई नहीं करूँगी, सेलो फ्राई करूँगी। तो इसीलिए हमने दो से तीन चम्मच को चम्मच तेल गरम किया है, बहुत ज़्यादा तेल नहीं लिया है। अब जिस तरफ से ये बेसन वाला घोल लगाया था उस साइड को नीचे की ओर करेंगे और जो ब्रेड का साइड है इसे ऊपर की ओर करेंगे। इसी तरीके से एक पैन में लगभग तीन पीस हमारे बनकर तैयार हो जाएंगे। और जब ये एक तरफ से सिकने लगे तब इसके ऊपर चम्मच की मदद से जैसे हमने एक साइड कोट किया था बेसन से, वैसे ही ऊपर की लेयर भी इसमें अच्छे से लगा देंगे और इस तरीके से लगाएंगे ताकि ब्रेड हमारी पूरी तरीके से ढक जाए। और इस तरीके से बढ़िया से लगा देंगे और तीनों ब्रेड पे हमें अच्छे से लगा देना है। ये नाश्ता बड़े हों या बच्चे सभी बहुत ही मज़े से खाएंगे और बारिश के टाइम में ये मज़ा, ये नाश्ता खाने में और भी ज़्यादा मज़ेदार लगेगा। इसमें आपको ब्रेड पकौड़े का, आलू पकौड़े का, दोनों का ही फ्लेवर मिलेगा। बहुत ही बढ़िया लगते हैं खाने में और कम तेल में हेल्दी तरीके से बनकर तैयार होते हैं। तो जब एक तरफ से ये अच्छे से सिक जाए तब इन्हें हल्के हाथों से पलट कर दूसरी तरफ से इसे सेकेंगे। और ये देख लीजिए कितनी ईजिली ही बढ़िया से ये पलट जाते हैं। तो इन्हें मीडियम फ्लेम पे उलट पलट करते हुए दोनों तरफ से इन्हें हमें क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। चावल का आटा पड़ा है इसीलिए ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी करारे कुरकुरे से ही हमारे ब्रेड आलू के पकौड़े बनकर तैयार होते हैं। बनाने का तरीका यूनिक है पर खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और ये देखिए बढ़िया से चारों तरफ से एकदम बढ़िया से सिक गया है। तो बस हमें इसे निकाल लेना है। और इतने कम ऑयल में ये टेस्टी से ब्रेड पकौड़े क्या आपने कभी ट्राई किए हैं? नहीं किए हैं तो ट्राई करिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर मिलेगा और बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होते हैं। इन्हें आप अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व करिएगा, बहुत ही मज़े के लगते हैं, बच्चे बहुत ही इंजॉय से खाएंगे, बहुत ही क्रिस्पी करारे से बनकर तैयार होते हैं। तो मैंने दो बैच में लगभग छः से सात ब्रेड पकौड़े ये बनकर तैयार हुए हैं। तो इतने हमारी फैमिली के लिए बहुत है और इन्हें आप सुबह शाम नाश्ते में कभी भी बना सकते हैं। और एक पीस मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ कितना बढ़िया टेक्सचर आया है, अंदर तक एकदम पके हैं। तो वीडियो।